हेलो स्टूडेंट्स, PRAKASH TUTORIAL के यूट्यूब चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। केमिकल काइनेटिक्स चैप्टर में हम लोग आज पढ़ेंगे इंटीग्रेटेड रेट इक्वेशन, समाकलित वेग समीकरण। रिएक्शन के रेट को निकाल, रेट कांस्टेंट को निकालने के लिए हम लोग यह इक्वेशन का यूज करते हैं। देखें कैसे ये इक्वेशन क्या होता है, पहले इसके बारे में लिख लें। तो लिखें, It is an equation which is used to determine the change in concentration with respect to time as T 50% और T 75% और T 90% और इनिशियल कंसंट्रेशन, फाइनल कंसंट्रेशन और रेट कांस्टेंट। सब लोग इसको लिखें। यह एक समीकरण है जिसकी सहायता से समय के सापेक्ष सांद्रता का परिवर्तन, जैसे टी पचास परसेंट, टी पचहत्तर परसेंट या टी नब्बे परसेंट या प्रारंभिक सांद्रता या अंतिम सांद्रता या रेट कांस्टेंट प्राप्त करते हैं। बहुत ही इम्पोर्टेंट इक्वेशन है और हम लोगों को हमारे सिलेबस में जीरो ऑर्डर और फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन का रेट कांस्टेंट पूछा जाता है, तो हम लोग जीरो ऑर्डर और फर्स्ट ऑर्डर तक ही लिमिट रखेंगे, बाकी आगे भी हम लोग इसको बना सकते हैं।
तो यह एक ऐसा समीकरण है, हम लोग ये प्रूफ करके एक समीकरण लाएंगे जिससे हम लोग टी फिफ्टी परसेंट, यानी कभी कभी क्वेश्चन आएगा कि पचास प्रतिशत अभिक्रिया पूर्ण होने में कितना समय लगेगा, या पचहत्तर परसेंट या साठ परसेंट या नब्बे परसेंट, कुछ भी परसेंट पूछा जाएगा, या पूछा जाएगा इनिशियल कंसंट्रेशन क्या था, या पूछा जाएगा फाइनल कंसंट्रेशन क्या था, या रेट कांस्टेंट पूछा जाएगा, तो हम लोग इसका यूज करके हम लोग ये सब सारे वैल्यू को फाइंड कर सकते हैं। मिटा देते हैं। अब देखो हम लोग इस क्वेश्चन को, इस इक्वेशन को दो टाइप से समझेंगे, एक सांद्रता के टर्म में और एक नंबर ऑफ मोल्स के टर्म में। For zero order reaction, for zero order reaction, शून्य कोटि की अभिक्रिया के लिए रेट इक्वेशन हम लोग क्या लिखते हैं, R is equal to K into R का पावर जीरो, या रिएक्टेंट है या रेट है। इसको हम लिख सकते हैं minus D X by D T. R क्या होता है, minus D X by D T या minus D R by D T is equal to K, R का पावर जीरो हो गया वन, के इंटू वन। इसको ऐसा लिख सकते हैं क्या, minus D R by D T is equal to K minus D R is equal to K into D T. Last class में हम आप लोगों को बोले थे इंटीग्रेशन का कुछ आइडिया आप लोग अपने कॉपी में देख करके रखिएगा। दोनों साइड में इंटीग्रेट करेंगे तो minus D R is equal to integration K into D T, इसी को लिख सकते हैं R is equal to minus K T plus integration constant C मान लिए। अभी सी का वैल्यू देखो कैसे निकालेंगे, at T is equal to zero R is equal to R naught. देखो कहने का क्या मीनिंग हो गया कि जब रिएक्शन शुरू होता है तब रिएक्टेंट का कंसंट्रेशन are not मान लिए, समय बढ़ते जाएगा इसका कंसंट्रेशन घटते जाएगा, टी टाइम पर कंसंट्रेशन है आर, इनिशियल टाइम पर कंसंट्रेशन है are not. अब इस वैल्यू को हम लोग यहाँ पुट करें तो आर के जगह पर लिख दें R naught is equal to minus K, T के जगह पर जीरो प्लस सी, यानी कि सी बराबर लिख सकते हैं are not. इस सी के वैल्यू को इक्वेशन वन में पुट करें, सी के मान को इक्वेशन वन में रखने पर क्या हो जाएगा, R is equal to minus K T plus R naught, ऐसा लिख सकते हैं क्या। इधर के टी को माइनस करके इधर लाएंगे तो प्लस हो जाएगा K T is equal to R naught minus R, ऐसा लिख सकते हैं। अब के बराबर क्या हो जाएगा, R naught minus R by T. तो यह जीरो ऑर्डर रिएक्शन का रेट कांस्टेंट हो गया, जीरो ऑर्डर रिएक्शन का रेट कांस्टेंट। अब देखो, जैसे हम मान लें कि ए कोई क्वांटिटी है, ए रिएक्टेंट है, यह बना देता है प्रोडक्ट। अच्छा, थोड़ा देर के बाद बताते हैं इसको, इसका पहले आप लोग कॉपी कर लीजिए। K is equal to minus R naught minus R, sorry R naught minus R by T. K क्या है, सभी बात को भी लिख देते हैं, इसको मिटा दें। देखो इस बात को लिख, इस बात को लिख भी देते हैं। के है रेट कांस्टेंट, के है रेट कांस्टेंट, वेग नियतांक। Are not है इनिशियल कंसंट्रेशन, इनिशियल कंसंट्रेशन, प्रारंभिक सांद्रता। आर है फाइनल कंसंट्रेशन, अंतिम सांद्रता। अंतिम सांद्रता कहने का मीनिंग कि यह टी बराबर जीरो पर सांद्रता है और यह टी बराबर टी पर सांद्रता है, यानी जब रिएक्शन शुरू हुआ उस समय का यह सांद्रता है, कुछ समय के बाद यानी टी समय के बाद यह सांद्रता है।
तो कभी-कभी इसको हम लोग ले लेते हैं ए, इनिशियल कंसंट्रेशन को क्या ले लेते हैं ए, और फाइनल कंसंट्रेशन को ले लेते हैं ए माइनस एक्स। तो आपको चिंता नहीं करना है, कुछ बुक में आपको ऐसे लिखा जाएगा, इनिशियल कंसंट्रेशन ले लिए ए नंबर ऑफ मोल्स के टर्म में, टी टाइम के बाद कंसंट्रेशन उसका घटेगा तो हो गया ए माइनस एक्स। कोई दिक्कत नहीं, उस इक्वेशन में हम लोग पुट कर सकते हैं। अब हम लोगों को ग्राफ बनाना है, graph between R and T, R versus T लिख देते हैं, आर वर्सेस टी। हमारे पास फार्मूला क्या है, हमारे पास फार्मूला है, देखो इक्वेशन वन क्या था, R is equal to minus K T plus C, यानी कि वाई एक्सिस में हमको लेना है आर और एक्स एक्सिस में लेना है टी। देखें आर और टी का जो पावर है वह वन है, यानी कि यह स्ट्रेट लाइन होगा। स्ट्रेट लाइन के इक्वेशन से इसको हम लोग तुलना कर दें, y is equal to M X plus C. देखो एक्स एक्सिस में हम ले लिए टाइम और वाई एक्सिस में ले लिए कंसंट्रेशन, वाई एक्सिस में ले लिए आर, एक्स एक्सिस में ले लिए टी। अब एम है स्लोप, स्लोप कैसा है, निगेटिव, स्लोप है आपका निगेटिव, तो स्लोप निगेटिव ऐसा बना देते हैं। यह हो गया slope is equal to minus K, slope is equal to minus K. यह आपका ग्राफ हो गया, जीरो ऑर्डर रिएक्शन का यह ग्राफ हो गया। स्क्रीनशॉट इसका लीजिए, आसान है, मिटा दें। फॉर फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन, चलो कुछ बात आपको इसमें समझना है। प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए हम लोग इंटीग्रेटेड रेट इक्वेशन कैसे निकालेंगे। चलो देखो आर बराबर क्या लिख सकते हैं, के इंटू आर का पावर वन, फर्स्ट ऑर्डर के लिए ऐसा लिख सकते हैं ना। अब यह क्या होता है, आर जो होता है minus D R by D T, minus D R by D T, rate हो गया।
K into R, ऐसा लिख सकते हैं। थोड़ा सा इसको और चेंज कर दें, minus d R by R is equal to K into d T, ऐसा लिख सकते हैं। Integrating, integrating both sides, integrating we get, इसका इंटीग्रेशन माइनस बाहर निकाल दें, minus d R by R, अभी ऐसा लिखते हैं, इंटीग्रेशन के डी टी लिख सकते हैं क्या। अब देखो यहाँ से आपको फार्मूला याद होगा, one by x d x का integration L N x natural log, इसको ऐसा लिख सकते हैं क्या, माइनस एल एन आर। आपको लॉग आर नहीं लिखना है, natural log, log base e, log base e, L N R is equal to K T plus C, यह आपका इक्वेशन वन हो गया। ठीक, अब इस सी का वैल्यू निकालना है, इंटीग्रेशन कांस्टेंट का वैल्यू निकालना है, क्या लिखेंगे, at t is equal to zero, R is equal to R naught, R is equal to R naught. अब देखो क्या हो जाएगा, minus L N R naught बराबर K into zero plus C, C बराबर minus L N R naught. Putting the value of C in equation 1, रखो वैल्यू सी का, minus L N R is equal to K T minus L N R naught, इसको इधर लाए तो हो गया plus L N R naught minus L N R is equal to K T. Log का कॉन्सेप्ट आप लोगों को याद होगा, log M minus log N बराबर लॉग एम बाई एन, तो इसको L N R naught by R is equal to K T लिख सकते हैं। ये are not by are क्यों किए हैं, क्योंकि log M minus log minus रहेगा तो हम लोग लॉग में भाग दे देते हैं। अब यहाँ पर एक बात आपको ये याद रखना पड़ेगा, नेचुरल लॉग को हम लोग लॉग में चेंज करते हैं, L N is equal to two point three zero three log लिखते हैं। अगर इस एल एन को कन्वर्ट करना है लॉग में तो आप क्या लिखेंगे, two point three zero three log.
लॉग बेस ई को लॉग बेस टेन में कन्वर्ट करने के लिए हमारे पास फार्मूला होता है L N is equal to two point three zero three log. यह फार्मूला कहाँ से आया है इसको भी हम लोग किसी लेक्चर में देख लेंगे, आसान है, अभी आपको केवल दिमाग में रखना है एल एन को लॉग में कैसे कन्वर्ट करते हैं। L N is equal to two point three zero three log. अब इसी वैल्यू को हम लोग इसमें ऊपर में रखेंगे, इधर मिटाते हैं, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इसको हम लोग ऐसा लिख सकते हैं क्या, एल एन के जगह पर two point three zero three log R naught by R is equal to K T लिख सकते हैं। अब देखो यहाँ से के बराबर क्या हो जाएगा, तो के बराबर एकदम simple two point three zero three by T log R naught by R, R naught by R. यह आपके पास फॉर्मूला हो गया। इसी फॉर्मूला को हम लोग कैसे लिख सकते हैं, K is equal to three point three, two point three zero three by T log R naught को ले लिए ए और आर को ले लिए ए माइनस एक्स। जैसे मान लीजिए ए कोई प्रोडक्ट बना रहा है तो टी टाइम में इसका कंसंट्रेशन अधिक होगा, T is equal to zero, concentration हो गया A, T is equal to T, concentration क्या हो जाएगा ए माइनस एक्स। तो टी टाइम पर इसका कंसंट्रेशन घटेगा, तो इसका हम लोग लिए थे are not और इसका ले लिए आर, तो हम लोग जो भी फार्मूला रहेगा उसको बना लेंगे। के का फार्मूला हो गया two point three zero three by T into log A by A minus X. इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। यह फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन का इंटीग्रेटेड रेट इक्वेशन है। इंटीग्रेटेड रेट इक्वेशन और रेट इक्वेशन दोनों में अंतर है। Rate equation R is equal to लिखेंगे, integrated rate equation K is equal to लिखेंगे। K is equal to two point three zero three by T log A by A minus X. यह हो गया इक्वेशन, अ, इसके लिए फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन के लिए, फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन के लिए। अब कुछ इसका हम लोग ग्राफ देख लें, दो ग्राफ देखेंगे।
एक ग्राफ हम लोग बनाएँगे लॉग आर और टी के रिस्पेक्ट में, लॉग आर और टी के रिस्पेक्ट में, और एक देखेंगे log R naught by R और टी के रिस्पेक्ट में। तो सबसे पहले हम लोग एक इक्वेशन बनाएँ, log R graph between log R versus T, यानी कि हमको ग्राफ जो बनाना है एक्स एक्सिस में लेना है टी और वाई एक्सिस में लेना है लॉग आर। तो हम कोई एक फार्मूला लेंगे जिससे हमको पता चलेगा कि लॉग आर और टी के बीच में क्या रिलेशन है। अभी देखो हम लोग ऐसा लिख सकते हैं क्या, अभी जो लास्ट हमारा इक्वेशन था k is equal to two point three zero three by T log R naught by R था ना। Are not तो कांस्टेंट वैल्यू रहेगा, जब रिएक्शन स्टार्ट होगा उस समय उसका कंसंट्रेशन निश्चित रहेगा, समय बढ़ने के साथ साथ कंसंट्रेशन घटेगा। तो यहाँ से देखो इस इक्वेशन को हम लोग क्या लिख सकते हैं, K T by two point three zero three, इसमें गुना के भाग कर दिया बराबर log R naught by R, ऐसा लिख सकते हैं। इसको थोड़ा सा और चेंज कर दें, K T by two point three zero three is equal to log R naught minus log R, इसको भेज दिया जाए इधर, यह हो गया log R is equal to K या log R is equal to minus minus K T by two point three zero three, इधर तो ये प्लस ही रहेगा, प्लस लॉग are not. अब देखो इसमें भी जो टी और लॉग आर का पावर है वह वन है, तो वन जब पावर रहेगा तब यह स्ट्रेट लाइन होगा। Y is equal to M X plus C से इसका कंपेयर करें, y axis में लिख दिए लॉग आर, एक्स एक्सिस में लिख दिए टी, तो m का वैल्यू निगेटिव स्लोप है, m का वैल्यू हो गया k by two point three zero three plus C, तो यह ग्राफ हो गया आपका ऐसा। यहाँ लिख सकते हैं m is equal to minus k by two point three zero three, यह वैल्यू है लॉग are not का। लॉग are not का वैल्यू हो गया, स्लोप का वैल्यू पता चल गया, तो यह आपका ग्राफ हो गया लॉग आर वर्सेज टी का। इसको उतार लीजिए, स्क्रीनशॉट इसका लीजिए।
मिटा दें। अब एक ग्राफ हम लोग और बना दें, graph between L N R naught by R versus T. तो हमारे पास देखो एक इक्वेशन आया था, L N R naught by R is equal to K T. इसको अगर हम लोग वाई मान लें तो यह एम एक्स प्लस सी, यहाँ जीरो हो गया सी, इसका ग्राफ ऐसा बन जाएगा, इधर हो गया टी, इधर हो गया L N R naught by R. देखो पॉजिटिव स्लोप है, slope is equal to K है और सी जीरो है, तो ओरिजिन से शुरू होगा, यहाँ पर एम बराबर लिख सकते हैं के, स्लोप जो इसका है वह हो गया के। यह ग्राफ हो गया L N R naught by R versus T का। आज के क्लास में आपको यहीं तक लिखना है। अगले क्लास में हम लोग इसका हाफ लाइफ पढ़ने के बाद कुछ न्यूमेरिकल बनाएंगे। फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन का हाफ लाइफ कैसे निकालते हैं यह हम लोग देखेंगे, हाफ लाइफ का क्या फार्मूला होगा। उसके बाद कुछ न्यूमेरिकल बनाएंगे, जैसे आपसे क्वेश्चन दिया जाता है कि कोई फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है, पाँच मिनट में बीस परसेंट पूर्ण होती है, साठ परसेंट पूर्ण होने में कितना समय लगेगा, समय कैलकुलेट करना है। ऐसा हम लोगों से क्वेश्चन पूछा जाएगा। पचहत्तर परसेंट पूर्ण होने में कितना समय लगेगा, यह सब क्वेश्चन हम लोगों को बनाना है, जिसको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। Thank you.